देखिएगा भाई, क्वेश्चन ये है कि देवेंद्र जो है सुबह आठ बजे घर से निकलता है और नौ बजे अपने कार्यालय पहुँचता है। उसने एक दिन अपने घर से आठ बजे निकलना और अपने सामान्य गति के, देखिए यहाँ से, सामान्य गति के, ये क्या हो रहा है, सामान्य गति के तीन बटे चार की गति से एक तिहाई की दूरी तय की और शेष दूरी को उसने सामान्य गति के चार बटे तीन की गति से पूरी की। तो देवेंद्र उस दिन कितने बजे कार्यालय पहुंचा, यही इस क्वेश्चन का बोला गया है। अब देखिए एक चीज़ यहाँ पे कंसेप्ट यहाँ पे समझिएगा कि अगर डिस्टेंस सेम रहता है, अगर दूरी समान रहती है किसी भी केस में समान रहती है, तब जो देखो भाई मैं इंग्लिश में लिख देता हूँ, थोड़ा सा मिस्टेक हो सकता है हिंदी में। अब डिस्टेंस इज कांस्टेंट, अगर डिस्टेंस कांस्टेंट रहेगा, डिस्टेंस कांस्टेंट रहेगा तो उस केस में क्या होता है, उस केस में एक चीज़ आपको मालूम होनी चाहिए कि अगर दूरी समान रहती है तो जो स्पीड का रेशियो होता है ना, स्पीड का ratio inversely proportional to one upon में टाइम का रेशियो होता है, यानी कि समय का बराबर होता है। यानी कि दूरी इक्वल्स टू होती है व्यत क्रमानुपाती होती है किसकी, समय की। यानी हम फॉर एग्जांपल आपको मैं देना चाहूँ यहाँ से कि मान लो कि स्पीड का रेशियो आपको वन अनुपात दो है, ये आपकी स्पीड का रेशियो है, तो टाइम का रेशियो टू अनुपात एक, यानी कि जस्ट इसका उल्टा हो जाएगी, ये टाइम का रेशियो होता है। ये मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, ठीक है। अब यहाँ से अपने क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन ये बोला गया हमें, क्वेश्चन ये बोला गया कि देवेंद्र अपने कार्यालय से, मान लो कि देवेंद्र का कार्यालय यहाँ पर है और यहाँ पर उसका, देवेंद्र का कार्यालय यहाँ पर है, ये उसका घर है, ये उसका ऑफिस है। घर से ऑफिस जाने में उसे कितना समय लग रहा है, डेढ़ घंटे का समय लग रहा है। आठ बजे निकल रहा है, साढ़े नौ बजे पहुँच रहा है, यानी कि नब्बे मिनट का समय लग रहा है, नब्बे मिनट का समय लग रहा है। इतना तक बात आपको समझ में आ रही होगी। इसने किया कि अब यहाँ पर क्या किया कि तीन बटे चार की गति से उसने एक तिहाई दूरी तय की। मान लो कि उसने नब्बे मिनट में ही डिस्टेंस को ट्रेवल किया होगा, तो एक तिहाई दूरी कितने समय में किया होगा? अगर टोटल दूरी नब्बे मिनट में किया तो एक तिहाई कितना हो जाएगा, तीस मिनट में। यानी कि ये दूरी जो है एक तिहाई इसकी, यहाँ से लेकर इसको क्यू मान लो, इसको पी मान लो, इसको एस मान लो, यानी कि भाई क्यू से लेकर पी तक दूरी उसने तीस मिनट में तय की, तो पी से लेकर एस तक की दूरी कितने मिनट में तय की होगी, शायद साठ मिनट में। साठ मिनट में पी से लेकर एस तक की दूरी तय की होगी। आप बोलोगे बिल्कुल इतना तक तो बातें समझ में आ रही होगी, लेकिन यहाँ पर देखो भाई, कहने का मतलब यहाँ पर अब देखो यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि वो अपने सामान्य गति से वन थर्ड जो डिस्टेंस है, ये वन थर्ड डिस्टेंस है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक वन थर्ड डिस्टेंस है, तो वन थर्ड डिस्टेंस ने तीन बटे चार की गति से, यानी कि स्पीड अपनी जो ओरिजिनल उसकी स्पीड थी, ओरिजिनल स्पीड थी उसका तीन बटे चार कर दिया। जब ओरिजिनल स्पीड थी उसका तीन बटे चार कर दिया तो टाइम कितना हो जाएगा, जस्ट इसका रिवर्स हो जाएगा ना, चार बटे तीन हो जाएगा, इसका चार बटे तीन हो जाएगा।
उसी तरीके से अपनी जो शेष दूरी है, यानी कि एक तिहाई के बाद वाली जो दूरी है, उस समय उसने गति को अपने चार बटे तीन कर दिया, यानी कि ओरिजिनल स्पीड का चार बटे तीन कर दिया। तो जब ओरिजिनल स्पीड को चार बटे तीन किया तो भाई टाइम में क्या हो जाएगा, जस्ट इसका रिवर्स हो जाएगा ना। मैंने आपको बताया ना कि टाइम हमेशा रिवर्स होता है, ये कितना हो जाएगा, तीन बटे चार हो जाएगा। अब यहाँ पर उसे कितने मिनट का समय लगा भाई, चालीस मिनट का समय लगा। और यहाँ पर उसे कितने मिनट का समय लगा, पैंतालीस मिनट का समय लगा। टोटल उसके, उसको कितने मिनट का समय लगा, अस्सी, पचासी मिनट का समय लगा total. Total eighty five minute का समय लगा। यानी कि इस केस में क्या हुआ कि उसे अपने घर से ऑफिस पहुँचने में टोटल पैंतालीस मिनट का समय, सॉरी पचासी मिनट का समय लगा। पचासी मिनट का समय का मतलब ये हुआ कि वो कितने बजे कार्यालय पहुँचा होगा, नौ बज के पच्चीस मिनट पे, नौ बज के पच्चीस मिनट पे। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। मैं एक बार दोबारा से आपको समझा देता हूँ। देखो ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, लॉजिकल क्वेश्चन था, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप यहाँ से ऐसे ही इस क्वेश्चन को कर पाओगे, लॉजिकल क्वेश्चन था। बोला कि देवेंद्र जो है आठ बजे घर से निकला और नौ, साढ़े नौ बजे अपने कार्यालय पहुँचा। यानी कि अगर आ, ये आठ बजे यहाँ से निकलता है, साढ़े नौ बजे यहाँ पर ऑफिस पहुँचता है, तो टोटल कितना समय ले रहा है, नब्बे मिनट का समय ले रहा है। इतना तक बात आपको समझ में आ रही होगी। ये टोटल नब्बे मिनट का समय ले रहा है, वो अपने वन थर्ड दूरी जो है तीन बटे चार की गति से जा रहा है, यानी कि जो एक्चुअल उसकी गति है उसके तीन बटे चार की गति से वन थर्ड डिस्टेंस जा रहा है। यानी कहने का मतलब ये हुआ भाई कि नब्बे मिनट का वन थर्ड करेंगे कि तीस मिनट हो जाएगा। यानी कि अगर घर से कार्यालय जाने में उसे नब्बे मिनट समय लग रहा है तो वन थर्ड डिस्टेंस जो है तीस मिनट में गया होगा, और फिर जो आगे की जो डिस्टेंस है वो साठ मिनट में गया हुआ है। यानी कि एक आइडियल स्टेट हम लेते हैं कि अगर उसने कांस्टेंट स्पीड के साथ घर से ऑफिस गया तो वन थर्ड तीस मिनट में और बाकी कैसे साठ मिनट में। लेकिन बोला क्या गया है कि अपनी गति के जो वन थर्ड है ना वो तीस मिनट में ना जाके अपने गति के तीन बटे चार कर देता है। तो भाई जब गति को ओरिजिनल मान लो कि ओरिजिनल चार इसकी गति है, चार से अब गति इसकी तीन हो गई, यानी कि एक गति घट गई, ठीक है, एक गति घट गई। जब इसकी टाइम घट गया, जब टाइम इसका घट गया भाई, तो यहाँ से आप ये समझो कि जब टाइम घट गया तो भाई सॉरी जब स्पीड घट गई, जब स्पीड घट गई तो टाइम तो ज़्यादा लगेगा, स्पीड घट गई तो टाइम तो ज़्यादा लगेगा। तो मैंने आपको बता के रखा है कि जब डिस्टेंस कांस्टेंट रहता है तो जो स्पीड का रेशियो होता है जस्ट उसका रिवर्स टाइम का रेशियो होता है। तो यहाँ का टाइम का रेशियो कितना हो जाएगा, चार बटे तीन हो जाएगा। तो इसका चार बटे तीन यानी कि वन थर्ड डिस्टेंस जो है तीस का चार बटे तीन में ट्रेवल किया, यानी कि चालीस मिनट में ट्रेवल किया। फिर पी पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक जो शेष दूरी है भाई, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो शेष दूरी है इस पॉइंट तक इसने साठ मिनट में ट्रेवल किया था। लेकिन अब इसने क्या किया कि अपने गति को चार बटे तीन कर दिया। यानी कहने का मतलब था जो जो उसकी सामान्य गति थी, यहाँ पर देखो सामान्य गति तीन थी तो तीन से अपनी गति को एक बढ़ा दिया, यानी कि चार कर दिया। जब गति को चार किया भाई तो टाइम कितना होगा, जस्ट इसके रिवर्स में हो जाएगा ना, यानी कि पहले गति तीन थी अब गति चार हो गई, यानी कि पहले स्पीड तीन थी अब चार हो गई, तो पहले टाइम जो भी लगता था उससे कम समय लगेगा क्योंकि स्पीड ज़्यादा हो गई। तब जो साठ मिनट का समय लगता था अब ये साठ मिनट से कम समय लगेगा, कितना कम समय लगेगा भाई, इसके तीन बटे चार कम समय लगेगा। तो यहाँ से कितने हो जाएंगे, दोनों का टोटल टाइम कितना हो जाएगा, पचासी मिनट। और पचासी मिनट का मतलब हो जाएगा कितना, एक घंटे पच्चीस मिनट। और एक घंटे पच्चीस मिनट का मतलब कितना, वो आठ बजे निकला तो नौ बज के पच्चीस मिनट पे वो अपने कार्यालय पहुँचेगा। मुझे उम्मीद है क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा।